बच्चों, आज मैं आपसे बात करूंगा कक्षा 11 व्यवसाय अध्ययन के अध्याय नौ लघु व्यवसाय एवं उद्यमिता के बिंदु लघु व्यवसाय की समस्याओं पर। जैसा कि हम जानते हैं कि छोटे पैमाने के जो उद्योग होते हैं वे देश की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में, औद्योगिकीकरण को तेज करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि ये काफ़ी बड़ी मात्रा में लोगों को रोजगार प्रदान करते हैं। स्वदेशी तकनीक का प्रयोग करके ये काफ़ी उत्पादन करते हैं तथा निर्यात क्षेत्र में भी इनकी भागीदारी धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है। बच्चों, लेकिन इनके सामने कई प्रकार की ऐसी समस्याएं हैं जिनके कारण ये बड़े उद्योगों का अभी तक सामना करने के लिए तैयार नहीं हुए हैं। आज हम इन्हीं समस्याओं के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। आइए प्रारंभ करते हैं लघु व्यवसाय की समस्याएं। देखिए, लघु व्यवसाय में सबसे बड़ी समस्या होती है वित्त की, वित्त की, और इसी के कारण अन्य समस्याएं धीरे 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 बढ़ती चली जाती है। वित्त का जो अभाव होता है, इस कारण से ये संस्थाएं कच्चे माल की गुणवत्ता के साथ समझौता करते हैं। अच्छी क्वालिटी का कच्चा माल ये लोग प्राप्त नहीं कर पाते। साथ ही साथ जब कच्चा माल अच्छा नहीं होगा तो स्वाभाविक है उत्पादन भी प्रभावित होगा। उत्पादन जब प्रभावित होगा तो इनका लाभ धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा, क्योंकि जनता इनके उत्पादित वस्तुओं को कम खरीदना पसंद करेगी। साथ ही इनके पास विपणन की समस्या होती है। ये अपने वस्तुओं का उत्पादन तो कर लेते हैं, लेकिन बाजार में उसको किस प्रकार से बेचा जाए, किस प्रकार से उसकी विक्रय को बढ़ाया जाए, इसकी इन्हें समझ कम होती है। इनके पास प्रबंधकीय क्षमता का भी अभाव होता है एवं कई अन्य कारण हैं जिनके कारण जो छोटे उद्योग हैं वो बड़े उद्योगों का सामना नहीं कर पा रहे हैं। प्रचालनों का पैमाना, वित्त की उपलब्धता, आधुनिक प्रौद्योगिकी का प्रयोग करने का सामर्थ्य एवं कच्चे माल की उपलब्धता इसे प्रभावित करती है। जो बड़े उद्यम होते हैं वो आधुनिक प्रौद्योगिकी का प्रयोग करते हैं, उनके पास चूंकि वित्त अच्छा होता है तो कच्चा माल भी अच्छी गुणवत्ता का वो प्राप्त कर लेते हैं और उनके जो कार्य संचालन का पैमाना होता है वो भी अच्छे उच्च स्तर का होता है। अधिकांश समस्याएं इनके व्यवसाय के छोटे आकार के कारण होती है। छोटे आकार के कारण ही कई समस्याएं पैदा होती हैं। लघु व्यवसायों की सभी श्रेणियों के सामने आने वाली समस्याएं समान नहीं होती और लघु व्यवसाय की जो विभिन्न श्रेणियां हैं इन सभी के सामने जो समस्याएं आती है वो अलग-अलग प्रकार के व्यवसाय के हिसाब से अलग-अलग आती है। देखिए, छोटे आकार के कारण इनके सामने सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि ये प्रबंधकीय योग्यता वाले अच्छे व्यक्तियों की भर्ती नहीं कर पाते, क्योंकि उन्हें उच्च वेतन दिया जाना होता है। तो ऐसी स्थिति में इनका व्यवसाय प्रभावित होता है। छोटी गौण इकाइयों के मामले में मुख्य समस्याएँ हैं विलंबित भुगतान, समय पर भुगतान प्राप्त न होना, मूल इकाइयों की से आदेश प्राप्ति की अनिश्चितता, जो मूल इकाइयाँ हैं उनसे समय पर आदेश नहीं मिल पाना, उत्पादन प्रक्रिया में बार-बार परिवर्तन होना, तकनीकी के परिवर्तन के कारण उपभोक्ता की रुचि और उसकी आवश्यकता बदलने के कारण इन्हें भी अपनी उत्पादन प्रक्रिया में बदलाव करना होता है, जो कि छोटी इकाइयों के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। छोटे पैमाने की परंपरागत इकाइयों की समस्याओं, परंपरागत इकाइयों की समस्याओं में कम विकसित आधारभूत संरचना संबंधी सुविधाओं वाले दूरवर्ती स्थान पर अवस्थिति। एक तो सबसे बड़ी समस्या है छोटे पैमाने के उद्योगों में कि कई उद्योग ऐसे हैं जो शहरों से या उपभोक्ता की पहुँच से बहुत दूर स्थित हैं। प्रबंधकीय प्रतिभा का अभाव, प्रबंधकीय क्षमता का अभाव होना भी एक बहुत बड़ी समस्या है। घटिया किस्म का कच्चा माल उपलब्ध होना, जो कच्चा माल है अगर अच्छी गुणवत्ता का नहीं है तो उत्पादन प्रभावित होता है, उत्पादित वस्तु की क्वालिटी भी प्रभावित होती है। परंपरागत प्रौद्योगिकी, जो तकनीक है, पुरानी तकनीक ये काम में लेते हैं, इसका भी प्रभाव इनके व्यापार पर पड़ता है, व्यवसाय पर पड़ता है। वित्त की अपर्याप्त उपलब्धता और छोटे पैमाने के जो उद्योग हैं, व्यवसाय हैं, इनके सामने सबसे बड़ी समस्या है वित्त की उपलब्धता का होना। बहुत कम मात्रा में इनके पास वित्त होता है और वित्तीय आवश्यकता पूरी करने के लिए ये लोग सेठ साहूकारों से ऋण लेते हैं, जो कि ऊँचे दर पर ब्याज वसूलते हैं और उनसे ये शोषण का शिकार बन जाते हैं। छोटे पैमाने की निर्यातक इकाइयों में विदेशी बाजारों की पर्याप्त जानकारी का अभाव, जो छोटे पैमाने के निर्यातक व्यवसाय हैं उनके सामने सबसे बड़ी समस्या होती है विदेशी बाजारों की जानकारी का अभाव। इस जानकारी के अभाव में उनके द्वारा उत्पादित वस्तुएँ और सेवाएँ विदेशी बाजारों में नहीं चल पाती। बाजार सूचना का अभाव, विनिमय दरों में उतार चढ़ाव, गुणवत्ता मानक व पूर्व नौभार वित्त सम्मिलित है। गुणवत्ता मानक जो दूसरे देशों की क्वालिटी है वो मेंटेन करना छोटे पैमाने के व्यवसायों के लिए असंभव हो जाता है। जैसे एक मानक है आईएसओ नौ हज़ार। इस मानक को पूरा कर पाना छोटे पैमाने के व्यवसायों के लिए कठिन हो जाता है। यह भी इनके व्यवसाय की एक समस्या है। अब समेकित रूप में हम इन सभी समस्याओं का एक बार विस्तार से अध्ययन कर लेते हैं। पहली समस्या, वित्त संबंधी समस्या। देखिए, पर्याप्त वित्त की अनुपलब्धता छोटे पैमाने के उद्योगों के लिए बहुत बड़ी समस्या है। छोटे पैमाने के उद्योगों के सामने आने वाली गंभीर समस्याओं में से एक है, क्योंकि इस समस्या के कारण कई अन्य समस्याएँ जन्म लेती है। एक लघु व्यवसाय का प्रारंभ एक छोटे पूंजी आधार के साथ होता है। कम पूंजी के साथ लघु व्यवसाय प्रारंभ किए जाते हैं। लघु क्षेत्र की कई इकाइयों में पूंजी बाजारों से पूंजी प्राप्त करने हेतु साख पात्रता का अभाव होता है। ये इतनी अच्छी क्रेडिट नहीं रख पाते कि इन्हें पूंजी बाजार से पूंजी प्राप्त हो सके। परिणाम स्वरूप ये स्थानीय वित्तीय स्रोतों पर बहुत अधिक निर्भर होते हैं, सेठ साहूकारों पर बहुत अधिक निर्भर करते हैं और साहूकारों द्वारा किए गए शोषण का ये शिकार बन जाते हैं। उनके द्वारा अधिक ब्याज इनसे वसूला जाता है। इकाइयों को पर्याप्त कार्यशील पूंजी का अभाव सहना पड़ता है, चाहे उन्हें प्राप्त होने वाले भुगतानों का भुगतानों में विलंब के कारण हो अथवा बिना बिके माल में पूंजी के अवरुद्ध होने के कारण। दो कारण हो सकते हैं इनकी कार्यशील पूंजी के कम होने का। पहला कारण तो है विलंबित भुगतान, या कह लें भुगतानों में विलंब, भुगतान समय पर नहीं आ पाता, तो ऐसी स्थिति में इनके पास कार्यशील पूंजी नहीं रह पाती। दूसरा, बिना बिके माल में पूंजी का अवरुद्ध हो जाना, इनका माल अगर नहीं बिकता है तो उसमें लगी हुई पूंजी भी अवरुद्ध होकर रह जाती है। यह समस्या छोटे उद्योगों के सामने बहुत अधिक है, क्योंकि उनके पास वित्तीय संसाधन सीमित मात्रा में ही होते हैं। आइए कच्चे माल की समस्या देखिए। सबसे बड़ी समस्या है कच्चे माल की। जब वित्त का अभाव होता है तो लघु पैमाने के उद्योग अच्छी गुणवत्ता वाला माल नहीं खरीद पाते, उन्हें अच्छी गुणवत्ता से समझौता करना पड़ता है। ऐसी स्थिति में जब सही गुणवत्ता वाला कच्चा माल भी उपलब्ध नहीं होगा तो उनका व्यापार प्रभावित होगा। साथ ही साथ छोटे पैमाने के जो उद्योग हैं वो देश भर में फैले हुए हैं, तो उन्हें कच्चा माल प्राप्त करने में भी कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कच्चा माल आसानी से उन्हें प्राप्त नहीं हो पाता। यदि आवश्यक मात्रा में कच्चा माल उपलब्ध न हो तो गुणवत्ता के साथ समझौता करना पड़ता है।
अच्छी किस्मों का माल प्राप्त करने हेतु अधिक मूल्य चुकाना पड़ता है और अच्छी क्वालिटी का अगर माल चाहिए तो उसके लिए अधिक मूल्य भी चुकाना पड़ता है। क्रय किए जाने वाली माल की मात्रा कम होने के कारण इनकी सौदेबाजी करने की क्षमता अपेक्षाकृत कम होती है। देखिए, जब जो छोटे उद्योग हैं, जो छोटे पैमाने के उद्योग हैं, इन्हें माल की जो आवश्यकता होती है वो होती है कम। ये माल का कम मात्रा में क्रय करते हैं और जब कोई उद्योग कम मात्रा में कच्चा माल क्रय करेगा तो उसे मूल्य अधिक देना होगा, उसे उस पर क्या देना होगा, मूल्य अधिक देना होगा। इससे इनका व्यापार प्रभावित होता है। ये अधिक मात्रा में क्रय करने का जोखिम भी नहीं उठा पाते क्योंकि इनके पास माल के भंडारण की सुविधा नहीं होती। और ये अधिक मा, अधिक मात्रा में माल क्यों नहीं खरीद पाते? क्योंकि इनके पास जो भंडारण की सुविधा है वो बहुत कम होती है। वो और वो ऐसा जोखिम नहीं उठा सकते कि अधिक माल एक साथ अपने पास मंगवा लें। प्रबंधकीय कौशल का अभाव। देखिए, छोटे पैमाने के उद्योगों के सामने प्रबंधकीय कौशल का अभाव भी बहुत बड़ी समस्या के रूप में सामने आया है, क्योंकि ये प्रबंधकीय गुण रखने के योग्य इनमें से बहुत कम ही व्यवसायी होते हैं तथा ये अपने व्यवसाय में प्रबंधकीय योग्यता वाले व्यक्तियों को भर्ती भी नहीं कर सकते क्योंकि इनके पास संसाधन सीमित होते हैं। आइए, एकल व्यक्ति द्वारा प्रारंभ तथा प्रचालित किया जाता है। छोटा व्यवसाय जो होता है वो एक व्यक्ति द्वारा चलाया जाता है, उसी के द्वारा संचालित किया जाता है या कुछ व्यक्तियों द्वारा चलाया जाता है, और जरूरी नहीं कि उन लोगों में प्रबंधकीय क्षमता हो जिसमें व्यवसाय चलाने हेतु आवश्यक समस्त प्रबंधकीय कौशल नहीं होते। ये जरूरी नहीं है कि उसमें प्रबंधकीय कौशल हैं, ऐसा जरूरी नहीं होता। लघु व्यवसाय उद्यमियों के पास अच्छा तकनीकी ज्ञान होता है, लेकिन उत्पादन के विपणन में वे कम सफल रहते हैं। देखिए, यदि उसमें अच्छा तकनीकी ज्ञान है तो वह हो सकता है विपणन में असफल रहे, विपणन संबंधी ज्ञान है तो हो सकता है उसमें तकनीकी ज्ञान न हो या कार्य संचालन का ज्ञान न हो, तो किसी न किसी चीज की कमी के कारण व्यवसाय प्रभावित होता है। समस्त कार्यालय गतिविधियों हेतु इनके पास पर्याप्त समय नहीं होता और जब मैन पावर कम लगी हुई होती है, एक या दो व्यक्ति ही पूरे व्यवसाय का संचालन कर रहे होते हैं, ऐसी अवस्था में उनके पास कार्यालय संबंधी कार्य करने के लिए समय भी नहीं होता। ये पेशेवर प्रबंधकों की सेवाएं लेने का खर्च उठा सकें और न ही इनके पास इतना वित्त होता है, इनके पास जो वित्त है वो इतना नहीं होता कि ये पेशेवर प्रबंधकों की सेवाएँ लेने का खर्च उठा सकें। श्रम संबंधी समस्याएँ, देखिए लघु व्यवसाय जो होते हैं, छोटे पैमाने के जो उद्योग होते हैं, इनके पास चूंकि पैसे की कमी होती है, ये बहुत बड़े पैमाने पर लोगों को रोजगार तो देते हैं, लेकिन धन की कमी के कारण उन्हें पर्याप्त वेतन नहीं दे पाते। इसलिए कर्मचारी नौकरियां बदलते रहते हैं, कर्मचारियों में आवर्त बदलता रहता है। साथ ही इनके पास कुशल श्रमिकों की समस्या भी बनी रहती है। लघु व्यवसाय फर्में कर्मचारियों को अधिक वेतन देने का खर्च वहन नहीं कर पाती, जिससे कर्मचारियों की कड़ी मेहनत तथा अधिक उत्पादन करने की इच्छा शक्ति प्रभावित होती है। वो कड़ी मेहनत नहीं करते, कम वेतन के कारण वो कड़ी मेहनत नहीं करते, उनकी कार्य करने की क्षमता प्रभावित होती है। इसलिए प्रति कर्मचारी उत्पादकता अपेक्षाकृत कम तथा कर्मचारी आवर्त सामान्यतः अधिक रहती है। लोग बाग जो कर्मचारी हैं वो एक कंपनी को छोड़कर अधिक वेतन देने वाली दूसरी कंपनी में चले जाते हैं। वहां भी अगर उन्हें कम वेतन मिल रहा है तो वो उसे छोड़कर तीसरी कंपनी की ओर अग्रसर हो जाते हैं। इस प्रकार कर्मचारियों में आवर्त होता रहता है, कर्मचारी नौकरियां बदलते रहते हैं। कम पारिश्रमिक दिए जाने के कारण प्रतिभाशाली लोगों को आकर्षित करना एक मुख्य समस्या है और कम वेतन देने के कारण जो योग्य है, योग्य व्यक्ति है, जो कुशल श्रमिक हैं, जो प्रशिक्षित हैं, ऐसे लोग छोटे व्यवसायों से दूरी बना लेते हैं क्योंकि उन्हें वहां पर पर्याप्त वेतन नहीं मिल पाता। अगला है विपणन संबंधी समस्या। विपणन व्यवसाय के लिए महत्वपूर्ण क्रियाओं में से एक है। यदि किसी व्यवसाय की विपणन प्रक्रिया बहुत अच्छी है और वह उपभोक्ता की आवश्यकता, रुचि को जानकर अपना उत्पादन करता है और अपनी उत्पादित वस्तुएं उस तक अच्छे तरीके से पहुंचाने में सक्षम हैं, तो वह व्यवसाय तेजी से विकास करता है। लेकिन छोटे पैमाने के उद्योगों के सामने ये सबसे बड़ी समस्या है कि उनका विपणन माध्यम बहुत ही कमजोर है। उनके पास वो आधारभूत ढांचा उपलब्ध नहीं है जिसके द्वारा वो प्रभावी रूप से विपणन क्रिया कर सकें, विपणन का कार्य संपादित कर सकें। इसके लिए उन्हें मध्यस्थों का सहारा लेना पड़ता है और मध्यस्थों के कारण उनके सामने कई प्रकार की समस्याएं आती है। मध्यस्थ समय पर भुगतान नहीं करते, और कम कीमत पर वस्तु उनसे प्राप्त करना चाहते हैं। आइए देखते हैं, विपणन सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्रियाओं में से एक है। प्रभावी विपणन हेतु ग्राहकों की आवश्यकताओं तथा अपेक्षाओं की पूर्ण समझ होना आवश्यक है। विपणन लघु संगठनों की एक कमजोर कड़ी है। ये संगठन मध्यस्थों पर अत्यधिक निर्भर रहते हैं, जो कई बार कम मूल्य तथा विलंबित भुगतान द्वारा विलंबित भुगतान द्वारा इनका शोषण करते हैं, इन्हें परेशान करते हैं। इसके अतिरिक्त लघु व्यवसाय फर्मों द्वारा प्रत्यक्ष विपणन करना संभव नहीं है, क्योंकि इनके पास आवश्यक आधारभूत सुविधाओं का अभाव रहता है। इनके पास वो ढांचा उपलब्ध नहीं है जो कि विपणन कार्य के लिए आवश्यक है। इसलिए ये इनकी सबसे बड़ी समस्याओं में से एक मानी जाती है। अगली समस्या है गुणवत्ता का अभाव। देखिए, छोटे पैमाने के उद्योग अपनी लागत को कम करने और मूल्य कम रखने के लिए गुणवत्ता से समझौता करते हैं और यह भी इस व्यवसाय की, छोटे पैमाने के व्यवसायों की सबसे बड़ी समस्या बनकर उभरा है। कई लघु व्यवसाय संगठन गुणवत्ता के वांछित मानकों का पालन नहीं करते। जो गुणवत्ता के मानक हैं, स्टैंडर्ड हैं, उनका छोटे व्यवसायिक संगठन पालन नहीं कर पाते। इसके बजाय ये लागत घटाने पर व मूल्यों को कम रखने पर ध्यान केंद्रित करते हैं। गुणवत्ता शोध तथा उद्योग के मानकों हेतु इनके पास न तो पर्याप्त साधन हैं और न ही प्रौद्योगिकी के उन्नयन हेतु दक्षता है। न तो इनके पास पर्याप्त मात्रा में साधन उपलब्ध हैं, न ही तकनीकी के उन्नयन हेतु दक्षता इनके पास उपलब्ध है। न ये प्रौद्योगिकी में बदलाव कर पाते हैं और न ही ये नई तकनीकी को समझने में दक्ष हैं। वैश्विक बाजारों में प्रतिस्पर्धा करते समय गुणवत्ता का अभाव होना निर्बलतम बिंदु बन जाता है और इस कारण से ये वैश्विक बाजारों में प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाते, उनके सामने टिक नहीं पाते। यही कारण है कि बड़े पैमाने के उद्योगों और छोटे पैमाने के उद्योगों में अंतर बढ़ता जा रहा है। उत्पादन क्षमता का पूर्ण उपयोग नहीं। देखिए, जो छोटे इकाई हैं ये अपनी उत्पादन क्षमता का पूर्ण तरीके से उपयोग नहीं कर पाते। जो उनकी सामर्थ्य शक्ति है उसके अनुसार ये पूरा कार्य नहीं कर पा रहे हैं। विपणन कौशल के अभाव, मांग की कमी के कारण कई लघु व्यवसाय फर्मों को पूर्ण सामर्थ्य शक्ति से कम पर प्रचालन करना पड़ता है। विपणन जो कौशल है इसकी कमी के कारण इनके उत्पादनों की मांग बाजार में नहीं हो पाती और इस मांग की कमी के कारण ये पूर्ण सामर्थ्य शक्ति के साथ उत्पादन नहीं कर पाते, क्योंकि जो पहले से उत्पादित माल है वो अभी तक बिका हुआ नहीं है और ऐसी स्थिति में ये तैयार माल को अपने पास स्टोर नहीं कर पाएंगे, जिससे उनकी प्रचालन लागतें भी बढ़ जाती है। जब ये सामर्थ्य शक्ति इसके साथ पूर्ण उत्पादन क्षमता के साथ उत्पादन नहीं करेंगे तो इनकी लागतें बढ़ती चली जाती हैं। पुरानी प्रौद्योगिकी का प्रयोग, देखिए ज़्यादातर जो छोटे पैमाने के उद्योग हैं ये परंपरागत तकनीक या पुरानी तकनीकों पर ही अभी तक काम कर रहे हैं। पुरानी प्रौद्योगिकी के कारण इनका उत्पादन भी प्रभावित होता है। लघु उद्योगों के मामले में अप्रचलित तकनीक के प्रयोग को एक गंभीर कमी कहा जाता है। परिणाम स्वरूप निम्न उत्पादकता व अतिव्ययी उत्पादन होता है, बहुत अधिक खर्चीला उत्पादन होता है। रुग्णता, देखिए कई प्रकार के कारणों के कारण ये छोटे पैमाने की इकाइयां धीरे धीरे रुग्णता की ओर जा रही है, बीमार इकाइयां बनती जा रही है, क्योंकि ये पर्याप्त मात्रा में उत्पादन नहीं कर पा रही। लगातार घाटे में चलने के कारण धीरे धीरे ये व्यवसाय बंद होने की ओर अग्रसर हो जाते हैं। यह भी रुग्णता भी इनके सामने बहुत बड़ी समस्या के रूप में उभरा है। रुग्णता के कारण आंतरिक व बाह्य दोनों हैं, आंतरिक कारण भी हैं और बाह्य कारणों से भी रुग्णता होती है। आंतरिक समस्याओं में कुशल व प्रशिक्षित श्रमिकों का अभाव, विपणन कौशल सम्मिलित है। कुशल व प्रशिक्षित श्रमिकों का अभाव, इनके कारण इनका उत्पादन प्रभावित होता है। कर्मचारी जो प्रशिक्षित होते जाते हैं तो अधिक वेतन के लालच में वो नौकरी बदल देते हैं, इससे इन्हें वापस नए कर्मचारी को प्रशिक्षित करना पड़ता है। ए, ये भी इनके रुग्ण होने का एक बड़ा कारण है। प्रबंधकीय योग्यता का न होना व विपणन के लिए मध्यस्थों पर निर्भर होना भी इनके सामने बहुत बड़ी समस्या के रूप में उभरा है। कुछ बाह्य समस्याओं में विलंबित भुगतान, भुगतान का अटक जाना, कार्यशील पूंजी का अभाव, अपर्याप्त ऋण तथा उनके उत्पादों की मांग का अभाव सम्मिलित हैं। इन आंतरिक और इन बाह्य कारणों के कारण धीरे धीरे ये इकाइयां रुग्ण होती जा रही हैं, बीमार इकाइयों में बदलती जा रही हैं। वैश्विक प्रतिस्पर्धा का सामना, देखिए अभी तक हमारे यहाँ की जो छोटे पैमाने के उद्योग थे वो लगातार अच्छा कार्य करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कई कारणों से ये वैश्विक प्रतिस्पर्धा का सामना नहीं कर पा रहे। अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों के सामने इनके उत्पाद नहीं टिक पा रहे, क्योंकि ये गुणवत्ता के साथ समझौता करते हैं और अंतर्राष्ट्रीय मानकों का इनके द्वारा पालन किया जाना बहुत कठिन होता जा रहा है। आइए देखें, लघु व्यवसाय के सामने निम्न प्रकार की वैश्विक प्रतिस्पर्धा है। प्रतिस्पर्धा केवल मध्यम व बड़े उद्योगों से नहीं बल्कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों से भी है। मध्यम और बड़े ही उद्योगों से नहीं है छोटे पैमाने का उद्योगों की प्रतिस्पर्धा, बल्कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां भी मार्केट में उतरी हुई है, जो अपने आकार व व्यवसाय की मात्रा की दृष्टि से अति विशाल हैं। ये छोटी इकाइयां इनके समक्ष प्रतिस्पर्धा में टिक नहीं पाती और उनका आकार बहुत बड़ा है, उनकी उत्पादन क्षमता बहुत अधिक है, वे अपने मूल्य को कम रख सकते हैं। तो इस कारण भी ये छोटी इकाइयां प्रतिस्पर्धा में उनके सामने नहीं टिक पाती हैं। दूसरा है, बड़े उद्योगों, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के गुणवत्ता मानकों, तकनीकी कौशलों, वित्तीय साख क्षमता, प्रबंधकीय एवं विपणन क्षमताओं के सामने टिक पाना लघु इकाइयों के लिए बहुत कठिन होता है। देखिए, बड़ी कंपनियां जो हैं वो गुणवत्ता मानकों का पूरी तरह पालन करती हैं, तकनीकी उनके अंदर अच्छी क्षमता होती है, वो नई नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके अपने उत्पादन को अधिक प्रभावी और अधिक उत्पादन करने में वो सक्षम हो पा रही हैं। वित्तीय साख क्षमता उनके पास बहुत अधिक है, उनके पास वित्त की कमी नहीं है, क्योंकि वो कई वित्तीय स्रोतों से धन एकत्र कर लेती हैं। प्रबंधकीय क्षमता है, अच्छे प्रबंधकीय व्यक्तियों को नियुक्ति वो दे सकते हैं। साथ ही साथ उनके पास विपणन क्षमता है, वो उनका अपना इंफ्रास्ट्रक्चर है विपणन सेवाओं के लिए, उनकी खुद की सुविधाएं हैं, उनके पास आधारभूत ढांचा मौजूद है, जिसके कारण वो प्रभावी रूप से अपने उत्पादों को जनता के समक्ष प्रस्तुत कर पाते हैं, वो विज्ञापन कर पाते हैं, वो विपणन की समस्त क्रियाओं को संचालित कर पाते हैं, क्योंकि उनके पास वित्त का अभाव नहीं है और उनके सामने टिक पाना लघु इकाइयों के लिए बहुत कठिन होता जा रहा है। आईएसओ 9000 जैसे गुणवत्ता प्रमाणन की सख्त अपेक्षाओं के कारण छोटे पैमाने की इकाइयां विकसित देशों के बाजारों तक इनकी सीमित पहुंच है। देखिए, जो विकसित देश हैं उनके द्वारा गुणवत्ता के जो मापक हैं आईएसओ 9000, वो छोटी इकाइयों द्वारा पूर्ण नहीं किए जा सकते। इस कारण से ये छोटी इकाइयां प्रतिस्पर्धा में कहीं भी नहीं टिक पाती। यही कारण है कि भारत में औद्योगिक इकाइयों में औद्योगिक इकाइयों का जो इकाइयों का पिचानवे प्रतिशत भाग है वो लघु उद्योगों का है, लेकिन निर्यात में इनकी हिस्सेदारी केवल 33 प्रतिशत के बराबर है। देखिए, इकाइयों की संख्या तो है पिचानवे प्रतिशत तक, लेकिन निर्यात में हिस्सेदारी 33 प्रतिशत ही है, क्योंकि इनके पास अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करने के लिए जो गुणवत्ता होनी चाहिए उसका अभाव रहता है। ये वैश्विक प्रतिस्पर्धा में टिक नहीं पाती, ये इनकी एक बड़ी समस्या है। बच्चों, आज हमने लघु व्यवसाय की समस्याओं के बारे में चर्चा की। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।